Hello and welcome to दोस्तों GYANCAMPUS, आपके अपने यूट्यूब चैनल GYANCAMPUS में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज का Video Lecture है इलेक्ट्रिकल फिफ्थ सेमेस्टर, सब्जेक्ट हमारा SGP Switch Gear and Protection। तो जैसा कि हमारा टॉपिक चल रहा था Fuse, Fuse में ही हम आगे का टॉपिक पढ़ेंगे typesoffuse, क्या होता है, मतलब टाइप Fuse के कितने प्रकार होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो आपका ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए आज का Video Lecture शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली ढेरों अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, typesoffuse हेडिंग डालेंगे पहले, फिर उसके बाद वोल्टता के अनुसार यानी वोल्टेज के अनुसार कितने प्रकार के होते हैं, लो वोल्टेज Fuse और हाई वोल्टेज Fuse, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आता है लो वोल्टेज Fuse कितने प्रकार के होते हैं। लो वोल्टेज Fuse आपके दो प्रकार के होते हैं, सेमी इनक्लोज्ड रिवायरेबल Fuse जिसे हम दोबारा तार द्वारा जोड़ देते हैं, जो नॉर्मली आपके घरों में यूज़ होते हैं, आपने देखा होगा। दूसरा है आपका HRC high repeating capacity Fuse, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। तो सेमी एनक्लूज्ड रिवायरेबल Fuse ये क्या होता है देखते हैं। इसमें मुख्यतः तीन भाग होते हैं, पहला Fuse एलिमेंट, Fuse कैरियर और Fuse बेस। तो तीनों के बारे में हम जांच लेते हैं, मतलब देख लेते हैं। तो दोस्तों पहली हेडिंग आप डालेंगे Fuse एलिमेंट। Fuse एलिमेंट क्या होता है? रिले, सॉरी, रेटेड करंट को वहन करने की क्षमता वाला तथा अभिकल्पना के अनुसार एक निश्चित लंबाई वाला Fuse मटेरियल से बने पदार्थ, सॉरी, तार का टुकड़ा होता है, या पदार्थ नहीं, यहाँ तार होगा, ठीक है। दूसरी हेडिंग है हमारा Fuse कैरियर। यह पोर्सिलीन या बैकेलाइट का बना होता है जिसके मध्य भाग में एक ऊपर को उभरा भाग होता है। इस उभरे भाग के दोनों ओर पीतल या कॉपर के बने दो संयोजी खंडकों की व्यवस्था होती है, ठीक है। आप रियल वाला Fuse देखे होंगे तो उसमें देखे होंगे दो ऐसे उभरे हुए रहते हैं, उनमें हम वायर को कनेक्ट करते हैं, ठीक है। इन्हीं दो संयोजी खंडकों के बीच Fuse एलिमेंट के आवश्यकता अनुसार एक या एक से अधिक स्ट्रैंड्स कसकर संयोजित किए जाते हैं, यानी लगाए जाते हैं। तो ये आपका डायग्राम होता है, ठीक है। ये यहाँ पे आपका ये पोर्सिलीन का बना या बैकेलाइट या पोर्सिलीन का बना ये खंड है दो, ठीक है। ये आपके कॉपर या ब्रास का स्ट्रैंड्स है और ये दो खंडक हैं जिसमें हमने वायर को जोड़ा है, ठीक है। तो ये डायग्राम का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बना लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे। और हाँ, आगे बढ़ने से एक और बात दोस्तों, अगर कुछ हमारे दोस्तों को नहीं पता है तो जैसे देखिए हाई वोल्टेज या आया हमारे घर में, ठीक है, तो ये वायर जो होता है पिघल कर टूट जाता है जिससे सप्लाई रुक जाती है। तो इस यही काम होता है हमारे Fuse का।
Fuse बेस दूसरा पॉइंट हमारा, अगला point fuse base. Fuse unit का वह भाग जो Fuse कैरियर के सॉरी Fuse कैरियर को धारण करता है, Fuse बेस कहलाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। Fuse बेस यानी संगलक आधार, आप इंग्लिश में याद रखिए, हिंदी में बहुत टफ वर्ड है। Fuse बेस पोर्सिलिन या बैकेलाइट का बना हुआ होता है। इसके मध्य भाग में Fuse कैरियर को धारण करने हेतु एक गहरा स्थान बना होता है। इस गहरे स्थान के, और ये आपको दुख दिख नहीं रहा है, आगे देखते हैं इसी के दोस्तों। इस गहरे स्थान के दोनों सिरों में दो नियत कॉन्टैक्टर की व्यवस्था होती है, जिनमें से एक के साथ सर्किट के लाइव वायर का इनकमिंग, ठीक है, सिरा तथा दूसरा, दूसरे सिरे से आउटगोइंग सिरा संयोजित किया जाता है, यानी कनेक्ट किया जाता है। ये डायग्राम है उसका, आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बना लीजिए। ये आपका Fuse एलिमेंट हो गया, ठीक है, जो आपका पिघल कर टूटता है, ठीक है। और बाकी ये आपके Fuse बेस कॉन्टैक्टर हो गए, ठीक, ये आपका Fuse बेस हो गया। तो कुछ इस तरह का डायग्राम होता है। आगे बढ़ते हैं, इसमें थोड़ा सा और देख लेते हैं। Fuse कैरियर को Fuse बेस में स्थापित करने पर संगलक यानी Fuse वाहक Fuse कैरियर के टर्मिनल ब्लॉक्स Fuse के दोनों नियत फाइंड कॉन्टैक्ट्स के मध्य संपर्क स्थापित करते हैं। आगे देखते हैं। Fuse कैरियर को Fuse बेस से बाहर निकालकर संगलक यानी Fuse एलिमेंट को फ्यूज्ड हो जाने पर पुनः लगाया जा सकता है। इसलिए अर्ध परिवेष्टित संगलक एककों को पुनः तार योग्य यानी रिवायरेबल Fuse एकलक को रिवायरेबल Fuse यूनिट के नाम से, से भी जाना जाता है। तो आपको इसके यूजेस देख लेते हैं, कहाँ उपयोग होता है। सेमी एनक्लोज्ड Fuse यूनिट का उपयोग लो वोल्टेज एवं करंट वाले वैद्युत तंत्रों एवं प्रतिष्ठानों जैसे डोमेस्टिक इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन में यानी घरेलू इंस्टॉलेशन में हम करते हैं, ठीक है। ट्यूबवेल में जो आप पानी वगैरह देखोगे गाँवों या खेतों में ट्यूबवेल लगे होते हैं वहाँ पे होता है। एवं शुगर केन क्रशर यानी गन्ने के जो क्रशर वाली मशीन होती है वहाँ पे होता है, के मोटरों आदि के प्रोडक्शन हेतु किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं एडवांटेज। एडवांटेज क्या होते हैं इसके? भाई किसी चीज़ के भी कोई भी हम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं या कोई भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों होते हैं, तो वो देखने पड़ते हैं। तो एडवांटेजेस हेडिंग डाल लीजिए और लिखिए, ठीक है। सेमी एनक्लोज Fuse के लाभ निम्न है, यानी एडवांटेज निम्न है। पहला, इसकी कॉस्ट कम होती है, संरचना में साधारण होते हैं, पुनः तार योग्य यानी रिवायरेबल होते हैं, पुनः तार स्थापन में इकोनॉमिकल होता है, ठीक है, इकोनॉमिकल है।
और पांचवा पॉइंट है इसमें, आप चाहें तो चार ही लिख दें, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। Fuse कैरियर या Fuse बेस के डैमेज होने पर कंप्लीट यूनिट को बदलने की आवश्यकता नहीं होती, यानी पूरा Fuse हमें बदलने की ज़रूरत नहीं है अगर ये डैमेज होता है। क्यों? और देख लेते हैं, क्योंकि केवल डैमेज भाग को ही बदलने की सरल सुविधा प्राप्त होती है। डैमेज भाग यानी जो तार हम लगाते हैं वो अगर पिघल कर टूट गया तो हम उसमें नया तार लगा सकते हैं और उसमें ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं लगता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम इसके डिसएडवांटेज देख लेते हैं। तो इस सेमी इंक्लूज Fuse के निम्नवत डिसएडवांटेज हैं। पहला, इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी लो होती है, सबसे बड़ा डिसएडवांटेज, ठीक है, क्योंकि बार बार तार टूट जाता है। सेमी एनक्लोज Fuse का Fuse एलिमेंट का फ्यूज्ड इसकी निर्धारित क्षमता के लगभग दो गुने मान पर होता है, जिसके फलस्वरूप परिपथ में संयोजित उपकरण को क्षति हो सकती है। थर्ड पॉइंट है इसमें, देख लेते हैं हम। थर्ड है आपका, बहुत दिनों तक उपयोग में आते रहने पर उस अवधि में गर्म होकर संगलक यानी Fuse एलिमेंट का ऑक्सीकरण हो जाने के कारण निर्धारित धारा मान पर संगलक यानी Fuse होना संभव नहीं हो सकता है, किंतु नए एलिमेंट का Fuse निर्धारित धारा मान से अधिक मान पर, ठीक है, अधिक मान पर संभव होता है। अतः बस इस इतना ही लिखिए, आगे मत लिखिए। इसमें चौथा पॉइंट देख सकते हैं आप, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन और पदार्थ के अधिक लंबाई वाले संगलक अवयव का संगलक कम धारा पर तथा कम लंबाई वाले संगलक अवयव का संगलन अधिक धारा पर होने के कारण परिशुद्ध यानी एक्यूरेट कैलिब्रेशन भी असंभव है। तो लास्ट पॉइंट है हमारा दोस्तों, रिवायर्ड करते समय यानी पुनः तार जोड़ते समय रॉन्ग साइज का भी तार प्रयोग किए जाने की संभावना होती रहती है। तो ये हमारे कुछ डिसएडवांटेज थे और ये टॉपिक यहीं पे एंड हुआ। इसका जो सेकंड पार्ट है एनक्लोज्ड Fuse, अभी हम सेमी इनक्लोज्ड पढ़ रहे थे और एनक्लोज्ड वाला नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे यानी नेक्स्ट Video Lecture. तो आज का टॉपिक यहीं पे एंड करते हैं और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। कोई भी क्वेरी हो, सजेशन हो, कमेंट कर दीजिएगा। और अभी आप तक आपने telegram group को नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.